कुवैत की लेबर और वर्कर्स के लिए एक ज़रूरी इंपॉर्टेंट अपडेट है। अगर इसे करते हैं कुवैत में तो कुवैत से बाहर कर दिए जाएंगे, फिंगर ब्लॉक करके दोबारा कुवैत में कभी नहीं आ सकते काम करने के लिए, चाहे कितना ही टाइम हुआ हो कुवैत में, दस साल हुए हों या फिर दस दिन। दरअसल हुआ ये कि कुवैत में सड़क के ऊपर दो लोग आपस में झगड़ा करने लगे तो किसी ने वीडियो बना के टिकटॉक पर डाला जिससे कि वायरल हो गया। उसके बाद में पुलिस ने तुरंत कार्रवाई की, क्योंकि सोशल मीडिया पर कोई भी वीडियो वायरल होता है तो तुरंत कार्रवाई की जाती है, या फिर वीडियो जैसे ही आता है सोशल मीडिया पर तुरंत कार्रवाई की जाती है पुलिस के थ्रू। उसके बाद में दोनों को पकड़ लिया गया कुछ ही घंटों के अंदर जैसे ही वीडियो वायरल हुआ। फिर दोनों को झगड़ा करने के मामले में डिपोर्टेशन सेंटर भेज दिया गया। वहां पर फिंगर ब्लॉक करके दो चार दिनों में उनको कुवैत से बाहर निकाल दिया जाएगा, उनकी कंट्री में भेज दिया जाएगा। ये एशियन कंट्री से थे दोनों। कोई भी लोग किसी भी कंट्री से आते हो कुवैत में और काम करने के लिए तो ऐसा झगड़ा किसी भी टाइप का झगड़ने से बचें, बेवजह चिल्लाने से बचें कुछ भी, क्योंकि जैसे ही पकड़े जाते हैं तो कुवैत से बाहर कर दिए जाएंगे। एक और इंटरेस्टिंग मामला हुआ कुवैत का एयरपोर्ट पर। एयरपोर्ट पर दरअसल एक आदमी आया, पहले कुवैत में रहता था, उसका किसी वजह से फिंगर ब्लॉक करके कुवैत से निकाल दिया, कोई ना कोई उल्लंघन किया होगा इस वजह से। दोबारा फिर उसने दूसरा पासपोर्ट बनाया जिसमें कि नाम चेंज था, एक फर्जी डुप्लीकेट पासपोर्ट बनाया जिससे वो कुवैत में आ गया था। कुवैत एयरपोर्ट पर एंटर किया, उसने पासपोर्ट वगैरह चेक कराया, जैसे ही फिंगर रखा उसका और जो सिक्योरिटी उसने चेक किया कि ये आदमी पहले ही कुवैत में आ चुका है और इसका फिंगर ब्लॉक करके कुवैत से निकाला गया है, तो दोबारा आया है, उसको साइड में खड़ा किया, जब तक टीमों को बुलाया, यानी कि जो अंदर उसको ले जाने जांच पूछताछ करने के लिए जो लोग होते हैं उनको बुलाया सिक्योरिटी को, तब तक वो एयरपोर्ट में गुम हो गया, कहीं गुम हुआ कुछ पता नहीं चला। उसके बाद में जांच शुरू हुई, चेकिंग की गई, अच्छे से जांच करने के बाद फिर उसको पकड़ लिया गया। ये एक एशियन कंट्री का रहने वाला था, लेकिन नहीं बताया कि कहाँ से आया था, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल या श्रीलंका से था। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि कुवैत की आने वाली खबरें मिस ना हो।